जय माता दी दोस्तों, भक्ति सागर चैनल सोनिका में आप सबका स्वागत है। और अब हम आपको सुना जा रहे हैं दुर्गा सप्तशती का तीसरा अध्याय, हमारे दूसरे भाग का तीसरा अध्याय। पहले आपने दूसरा अध्याय सुना महिषासुर वध का, अब उसी भाग का हम आपको तीसरा अध्याय सुना रहे हैं। और इसका चौथा अध्याय भी आप जरूर सुनिए, इससे ही हमारा जो महिषासुर वध का पाठ है वो कंप्लीट होगा। तो आइए कथा शुरू करते हैं। जगदम्बा श्री अंगों की कांति उदय काल के शस्त्र सुरों के समान है। वे लाल रंग की रेशम साड़ी पहने हुए हैं। उनके गले में मुंडमाला शोभा पा रही है। दोनों सतनों पर रतन चंदन का लेप लगा है। वे अपने कर कमलों में जप मालिका विद्या और अभय तथा वर नामक मुद्रा धारण किए हुए हैं। तीन नेत्रों से सुशोभित मुखारबिंद की बड़ी शोभा हो रही है। उनके मस्तक पर चंद्रमा के साथ ही रतनमय मुकुट बंधा है तथा वे कमल के आसन में विराजमान हैं। ऐसी देवी को मैं भक्तिपूर्वक प्रणाम करती हूँ। ऋषि कहते हैं, दैत्यों की सेना को इस प्रकार तहस नहस होता देख महादैत्य सेनापति चिक्षुर क्रोध में भरकर अंबिका के देवी से युद्ध करने के लिए आगे बढ़ा। वह असुर रणभूमि में देवी के ऊपर इस प्रकार बाणों की वर्षा करने लगा जैसे बादल मेरुगिरी के शिखर पर पानी की धार बरसा रहा हो। तब देवी ने अपने बाणों से उसके बाण समूह को अनायास ही काटकर उसके घोड़ों और सारथी को मार डाला। साथ ही उसके धनुष तथा अत्यंत ऊंची ध्वजा को भी तत्काल काट गिराया। धनुष कट जाने पर उसके अंगों को अपने बाणों से बींध डाला। धनुष, रथ, घोड़े और सारथी को नष्ट कर दिया। असुर ढाल और तलवार लेकर देवी की ओर दौड़ा। उसने तीखी धार वाली तलवार से सिंह के मस्तक पर चोट कर दी। देवी की भी बाईं भुजाओं में बड़े वेग से प्रहार किया। राजन, देवी की बांह पर पहुंचते ही वह तलवार टूट गई। फिर तो क्रोध से लाल आंखें करके उस राक्षस ने शूल हाथ में ले लिया और उसे उसे महादैत्य ने भगवती भद्रकाली के ऊपर चलाया। वह शूल आकाश से गिरते हुए सूर्यमंडल की भांति अपने तेज से प्रज्वलित हो उठी। उस शूल को अपनी ओर आते देख देवी ने भी शूल का प्रहार किया। उससे राक्षस से शूल के सैकड़ों टुकड़े हो गए। साथ ही महादैत्य चिक्षुर भी धज्जियां उड़ गई। वह प्राणों से हाथ धो बैठा। महिषासुर के सेनापति उस महाप्रक्रम में चिक्षुर के मारे जाने पर देवताओं की पीड़ा देने वाला चामर हाथी पर चढ़कर आया। उसने भी देवी के ऊपर शक्ति का प्रहार किया, किंतु जगदम्बा ने उसे अपनी हुंकार किया हाथ से ही तत्काल पृथ्वी पर गिरा दिया। शक्ति टूटकर गिर गई। देख चामर को बड़ा क्रोध हुआ। अब उसने शूल चलाया, किंतु देवी ने उसे भी अपने बाणों द्वारा काट डाला। इतने में ही देवी का सिंह उछलकर हाथी के मस्तक पर चढ़ बैठा और उस दैत्य के साथ खूब जोर लगाकर बाहुयुद्ध करने लगा। वे दोनों लड़ते लड़ते हाथी से पृथ्वी पर आ गए और फिर अत्यंत क्रोध में भरकर एक दूसरे पर बड़े भयंकर प्रहार करते हुए लड़ने लगे। तदनंतर सिंह बड़े वेग से आकाश की ओर उछला और उधर से गिरते समय उसने पंजों की मार से चामर का सिर धड़ से अलग कर दिया। इसी प्रकार उदगर भी शिला और वृक्ष आदि की मार खाकर रणभूमि में देवी के हाथ से मारा गया तथा कराल भी दांतों, मुक्कों और थप्पड़ों की चोट से धराशायी हो गया। क्रोध में भरी हुई देवी ने गदा की चोट से उद्वत का कचूमर निकाल डाला, भिंदीपाल से वाशकाल को तथा बाणों से तामर और अंधक को मौत के घाट उतार दिया। तीन नेत्रों वाली परमेश्वरी ने त्रिशूल से उग्रास्य उग्रवीर तथा महाहनु नामक दैत्यों को मार डाला। तलवार की चोट से विडाल के मस्तक को धड़ से काट गिराया। दुर्धर और दुर्मुख इन दोनों को भी अपने बाणों से यमलोक भेज दिया। इस प्रकार अपनी सेना का सहारा होता देखकर महिषासुर ने भैंसे का रूप धारण करके देवी के गणों का त्रास देना आरंभ किया। किन्हीं को थूथनों से मारकर गिराया, किन्हीं के ऊपर खुरों का प्रहार किया, किन्हीं किन्हीं के पूंछ से चोट पहुंचाकर कुछ को सिंगों से घायल कर दिया, कुछ गणों को वेग से, किन्हीं को सिंहनाद से, कुछ को चक्कर देकर और कितनों को निश्वास वायु की झोंक से धराशायी कर दिया। इस प्रकार गणों की सेना को गिर, गिर, गिराकर वह असुर महादेवी सिंह को मारने के लिए झपटा। इससे जगदम्बा को बड़ा क्रोध हुआ। उधर महापराक्रम वाले महिषासुर से भी क्रोध भरकर धरती को खुरों से खोदने लगा तथा अपने सींगों से ऊँचे ऊँचे पर्वतों को उठाकर फेंकने लगा, गरजने लगा। उसके वेग से चक्कर देने के कारण पृथ्वी क्षुब्ध होकर फटने लगी। उसकी पूंछ से टकराकर समुद्र सब ओर से धरती को डुबोने लगा। हिलते हुए सींगों के आघात से विदीर्ण होकर बादलों के टुकड़े टुकड़े हो गए। उसके श्वास प्रचंड वायु के वेग से उड़े गए हुए सैकड़ों पर्वत आकाश से गिरने लगे। इस प्रकार क्रोध में भरे हुए उस महादैत्य ने अपनी ओर आते देखा। चंडिका ने उसका वध करने के लिए महान क्रोध किया। उन्होंने पाश फेंक कर उस महान असुर को बाँध दिया। उस महासंग्राम में बंध जाने पर उस भैंस का रूप त्याग दिया और तत्काल सिंह के रूप में आ गया। उस अवस्था में जगदम्बा ज्यों ही उसका मस्तक काटने के लिए उद्यत हुई, वह खड़गधारी पुरुष रूप में दिखाई देने लगा। तब देवी ने तुरंत ही बाणों की वर्षा करके ढाल और तलवार के साथ उस पुरुष को भी बींध डाला। इतने में वह महान गजराज के रूप में परिणत हो गया तथा अपनी सूंड से देवी के विशाल सिंह को खींचने और गरजने लगा। खींचते समय देवी ने तलवार से उसकी सूंड काट डाली। तब उस महादैत्य पुनः भैंसे का रूप धारण कर लिया। पहले ही भांति चराचर प्राणियों सहित तीनों लोकों को व्याकुल करने लगा। तब क्रोध में भरी हुई जगत माता चंडिका बार बार उत्तम मधुपान करने लगी, लाल आँखें करके हंसने लगी। उधर वह बल और पराक्रम मद से उन्मत्त हुआ राक्षस गरजने लगा। अपने सिंह से चंडिका चंडी के ऊपर पर्वतों को फेंकने लगा। उस समय देवी अपने बाणों के समूह से उसके फेंके हुए पर्वतों को पूर्ण करती हुई बोली। बोलते समय उनका मुख मधु के मद से लाल हो रहा था और वह वाणी लड़खड़ा रही थी। देवी ने कहा, ओ मूढ़, मैं जब तक मधु पीती हूँ तब तक तू क्षण भर के लिए खूब गरज ले। मेरे हाथ से ही तेरी मृत्यु हो जाने पर अब शीघ्र ही देवता भी गरजने लगेंगे। ऋषि कहते हैं, यूँ कहकर देवी उछली और उस महादैत्य के ऊपर चढ़ गई। फिर उसने पैर से उसे दबाकर उन्होंने शूल से उसके कंठ में आघात किया। उनके पैर से दबा होने पर महिषासुर अपने मुख से अभी आधे शरीर से भी बाहर निकलने पाया था कि देवी ने अपने प्रभाव से उसे रोक दिया। आधा निकला होने पर वह महादैत्य देवी से युद्ध करने लगा। तब देवी ने बहुत बड़ी तलवार से उसका मस्तक काट गिराया। फिर तो हाहाकार करती हुई दैत्यों की सारी सेना भाग गई तथा संपूर्ण देवता अत्यंत प्रसन्न हो गए। देवताओं ने देव दिव्य महर्षियों के साथ दुर्गा देवी का सत्वन किया। गंधर्व गान होने लगे
हमारी इस चैरिटी को सही तरीके से मुझे इस बात का पूरा विश्वास।
और अप्सराएं नाचने लगी। बोल महिषासुर मर्दिनी माता की जय। इस प्रकार मार्कंडेय पुराण में श्रवणिक मनवंतर कथा के अंतर्गत देवी महात्म्य महिषासुर वध नामक तीसरा अध्याय पूरा हुआ। तीसरा अध्याय समाप्तम। तो इस तरह से हमारा महिषासुर वध पाठ पूरा हुआ, लेकिन माता जी आगे हमें देवताओं ने धन्यवाद करेंगे चौथे अध्याय में, और माता रानी उन्हें वचन देगी कि मैं जब जब भी आप लोगों को मेरी ज़रूरत होगी मैं आऊँ आऊँगी और आपकी इच्छाएं पूर्ण करूँगी। तो आप सब हमारे साथ बने रहिए और चौथा अध्याय भी ज़रूर सुनिए। हमें अगर आपको हमारी कथा अच्छी लगे तो हमें लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। जय माता दी।